दस बाई दस के चार पेपर ले ले लेजे पेपर को इसी तरह फोल्ड कर लेजे फिर से पेपर को सेम प्रोसेस से फोल्ड कर लेंगे रिपीट दसेम प्रोसेस बाखे बचे हुए तीन पेपर को इसी तरह फोल्ड कर लेंगे फोल्ड के हुए पेपर को पेंसिल से इसी तरह मार्क कर लेंगे ताकि आपको आसानी हो काटने में मार्क के हिसाब से पेपर को काट लेंगे फोल्ड के हुए पेपर को इसी तरह फोल्ड लेंगे सारे पेपर को बीच में से काट लेंगे अभी हाप रेड और हाप ब्लाक पेपर को ग्लू से चिपका देंगे इसमें से एक हिसा काट लेंगे इसमें से दो हिसा काट लेंगे इसमें से तीन हिसा काट लेंगे कुछ इस तरह पेपर को हलका फोल्ड कर लेंगे गम के मदद से इस तरह दो हिस्सों को जोड लेंगे कुछ इस तरह सिस्टेमाटिकली सारे दावर्स को जोड लेंगे इसके बार सारे पेटल्स को एक एक करके जोड लेंगे इसके बार सारे पेटल्स को जोड लेंगे पुर्ण शगि उसके बार साम भेटल्स को जो यूल्स को बदमीदtes Arab फाइनली अब आपका डूल कलर पेपर रोज बनके तेयार है इसी प्रोसेसे डिफ्रेंट डिफ्रेंट कलर के रोजेस अब बना सकते हैं